हालो गाईज कैसे हैं आप सभी आप सभी को नमस्कार करता हूं आज मैं आपके लिए नया टॉपिक लाया हूं जेनरल और्गेनिक एमिस्टी में वह है रेजिनेंस या मेजमेरिक एफेक्ट ठीक है चलिए उसको पढ़ते हैं तो सारे बच्चे कोपी कलम लेकर बैठे हमारे स हैं चलि आगे पढ़ते हैं तो समर्जते हैं अब यहां तो फाक तो यही समझ लेते हैं फोता वाट इस रेजनेंस या वॉल्ट का समझते हैं कहता है कि रेजिनेंस क्या है यह पाई एलेक्ट्रोंस या लोन पेर अफ एलेक्ट्रोंस के डी लोकलाईजेशन को हम लोग रेजिनेंस कहते हैं तो डी लोकलाईजेशन का मतलब क्या हुआ डी लोकलाईजेशन का मतलब हुआ एलेक्ट्रोंस अपने पोजिशन को छोड़के दुस्रे जगे जा रहे हैं ठीक है अब सवाल है यह डी लोकलाइज कब करेगा वहना चाहिए सवाल यह आगे बढ़ते हैं यह डी लोकलाइज तब करेगा जब दो Πाई बॉन्ड या एक पाई बॉन्ड और एक लोन प्र फैफ एलेक्ट्रों आपस में इंटरेक्ट करें आपस में संबंध बनाए किजरे करेंगे आप नहीं करेंगे तो रहें देखते हैं से यह एक पाइबस और लोन पर अलगतों इंट्रेक्ट तब करेंगे जब यह एक दूसरे के साथ पोजिशन में है यहां तक किल्या है सबको हो गया अभ जो बोला समझ लो लास्ट में क्या बोला और या यह ब्डॉन होता है यह कैसे हूँ आप समझोड ये डबॉर्ट और ये डवांड आपस में single bonds से separated ठीक या दुसरे सब्थ हम कहा जाए ऐसा नहीं होगा अईसा नहीं सकता है i moyan कि इंगल बॉन्ट सिंगल बॉन्ट फिट वड़ ये कॉंजूगेट नहीं है किलियर हुआ कॉंजूगेशन जब कॉंजूगेट है कराओ रेज़ुनेंस कर दिया थे यहां इधर सिप्ट हुआ तो क्या बना इस से यहां नेगरिटिव चार्ज आगया और यहां पर डबल हैं आ गिया यहां नेगेटीव चाहिदा आई बात समझ में वहीं लाश्ट में क्या लिखा है यह रेजोंस होने से क्या हुआ को सबको क्लियर हुआ कैसे रेजोनेंस को समझते कैसे पकड़ते हैं कंठस हो गया अच्छी बात है अब यह रेजोनेंस आपका ट्रांसमिट होगा चैन के थृँ में अगर यह चैन है अगर ऑपन चैन में है तो तुसके तुर्फ होगा हम एक आपको दिखा दते हैं डिए डिफाता रींग लिए टान्समिट होता है यहां पर यह ऑक सीजन होगा ठीक है यह अब देखो यह ऑग डेक यह लों प्यार और यह डालबॉर्ण कॉंजगेट है कैसे तो भाई आप कहा अगर दो डॉल बॉंड है तो यहां कर दो यह बॉंड यहां खुलेगा चलो इसको बना लेते हैं मैंने एक सिस्टम ऐसा लिया ही है ताकि आपको अच्छे से समझा पाऊं तो यहां आपका पाई बंड जागा यहां जागा माइनस इसी तरह जाएगा ठीक आप देखो यह और यह भी आपस पर कॉन्जुगेट है को कि सिंगल बॉंड से सेपरेटेड है सिप सिंगल बॉंड प्रेखी होना चाहिए अब देखो क्या होगा बातों को समझते रहना ठीक यहां प्लस आया को किस पर एक लोन पर जा चुक्या है अब दोखो यह इधर गया यह इधर आया यहां पर माइनस आगे देखा विधा पॉलारी टीबी होई सब कुछ हो गया तो यहां पर ना सिफ लोन पियर डवल बॉंट के साथ कॉंजुगेट है यहां पर डवल बॉंड डवल बॉंड भी आपस में कॉंजुगेट है तो सारा सिस्टम आपको दिखा दिया ठीक क्लियर होगा कोई दीकता किसी को नहीं है यह दो टाइप का होता है यह आपका दो टाइप का होता है पलस मॉलकुल लखा है कुछ लोग कहते हैं सिस्टेम ही बड़ा जीव है इसमें अधर लोग के साथ क्या है क्या है इस डॉल बॉंड को सिंगल मौन के चल सकते हो कोई प्रॉडलम नहीं है क्या बना यह आपका यह सिस्टेम अपका बंद के त्यार हो गया प्लस तीन बॉंड एक ऑक्सिजिन माइनस पर क्लियर हो गया रेजुनेंस समाझ में सबको आ गया वेरी गूड चलिए आगे बढ़ते हैं अब देखते हैं आपका प्लस एम एफेक्ट या प्लस आर एफेक्ट यह कहता है कोई ऐसा ग्रूक या एट्व अटाच कर देते हैं यह एक टॉप यह यह एक्टम यह ग्रूप क्या है क्या है अलेक्ट्रर डॉइबिंग निचर में यह इस Protest ल Key HE आ है किसी किसी कारवन पर elektron की डंसिटी बढ़ जाती यहां आया डावल बॉंड यह नेगटिव यहां दावल और नेगटिव यहां तो बेंजीन के ओर्थो पर नेगेटिव चार्ज आएगा मेटापर चार्ज नहीं जाएगा बास समझना आई किलियर होगी तो आज के बास से बस एक ची याद रखना हमेशा कैसे पता करोगे तो कोई गुरूप पलस सेम है कि नहीं है तो इस तरह का सी सी डावल बना लेना इस पर कोई भी गुरूप तो रहते हैं है है अब दखो 아닌 अब देखो मौकी यहां लों पियर था इसलिए यॉंपार इसके साथ कान्जूगर्त गão ए सब कराने नहीं है तो नहीं है इसके सब्सक्राब्रा के साथ क्भी थे नहीं है ग्या गोंप यह रहा माइनस या दखना मुटा मुटी तोर पर कि कुई ऐसा गुरूप हो जिस पर लोन पेर हो अवह लोन पेर इस सी सी बॉंड के साथ क्या हो conjugate कर रहा हो पक्का electron देगा और plus m effect कहलाएगा कोई ऐसा group हो जिस पर lone pair है लेकिन lone pair conjugate नहीं है doll bond के साथ मतलब वहाँ पहले से doll bond रहा होगा जिसमें polarity होगी ये doll bond electron खीचेगा तो पक्का minus m effect होगा यार रखना इस बात को दिमांग बठा करें ठीक clear हो गया है चलिए आगे बढ़ते हैं अब minus m effect minus r की बात करते हैं ये कहता है क्या है कोई ऐसा conjugate system ले लो हम माले cc doll बन लेते हैं इसमें कोई ऐसा group जोड़ दो माले ये जोड़ दिया जो electrons ये group इस system से electron को अपी तरब खीच रहा है खीच रहा है इस ग्रूप ने यहां से खीच लिया तो इस पर electron density काम होगा ज्यादा हो जाएगा ठीक पासन में आई तो यह क्या हो जागा मुल्कुल यह मुल्कुल ऐसे हो जागा प्लस डवल बांड oxygen माले क्लियर हो गया है फिर से वहीं बात कहोंगा यह जितना गुरूप है सब क्या माइनस एम है कैसे पता करोगे देख लेना पक्का माइनस में देखना वहां कोई ऐसा लोन पर होगा वह नहीं करेगा वहां मैंसा इस तरीके का कोई डवल बांड होगा गुरूप में जो इस डवल बांड से कॉंजुगेट करेगा एलेक्टोन को पी तरफ खिंचेगा एक्सेप्ट करेगा मैंने एक एक जामपल लिया है इसका नाइट्रो बेंजिन का नाइट्रो को पर देखो इस पर लोन प्यर है लेकि इस पर प्लस चार जिनके मेटा गुरूप पर डेंसिटी बढ़ जाती है क्योंकि इसके और्थो गुरूप पर पोजिटीव चार्ज आ जाता है ठीक हो गया आई समझ में बात कि कैसे माइनेस सेम और प्लस सेम पकड़ते हैं बस पकड़ना ही तो है आपको सारा सौला बना लोगे ठीक क्लियर हो गया ठीक है इसे के साथ लेक्चर को फिनिश करता हूं मैं और अगला जो लेक्चर होगा हम इसी पढ़ लेंगे कि आपने जो में जमरी सिखा इसको कहां अपलाई करोगे क्योंकि कोस्चन जो पेपर में आता है डिरेट नहीं पूछेगा कि गुरूप दे दिया कहा कि ब अप्लेकेसिंग को लेकर कि मैं अगला लेक्चर आऊंगा मैं इसाथ बने रहेगा ठीक है और मेरा इंतजार कीजिएगा मैं जरूर आऊंगा ठीक इसी के साथ टेक केर अपना ख्याल रखे खुश रहें मस्त रहें अल्विदा गुडबाय